नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है Kuldeep classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं कुलदीप सिंह आपको इतिहास पढ़ाऊंगा और आज का हमारा जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है सिक्कों की उत्पत्ति एवं विकास। सिक्के सिक्के हमें इतिहास और संस्कृति को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। सिक्के निर्जीव होते हुए भी हमें अतीत के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। सिक्के मूक होते हुए भी बोलते हैं और अपने समय के संस्कृति, सभ्यता और कला के बारे में हमें जानकारियां देते हैं। इसलिए सिक्के हमारे ज्ञान में एक तरह से वृद्धि ही करते हैं। तो इसीलिए हम देखा जाए देखा जाए तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिक्कों से संबंधित बहुत सारे सवाल आते हैं और अमूमन बच्चों के सामने ये प्रश्न होता है कि सिक्के के बारे में जो जानकारियाँ अलग अलग जो राजवंशों में हमें देखने को मिलती हैं, अलग अलग प्राचीन भारत में, मध्यकालीन भारत में, आधुनिक भारत में देखने को मिलती हैं। तो इसीलिए आज सिक्कों से संबंधित एक क्लास हम लोग लेके आए हैं जो आपके बारे में, जो आप सिक्कों के बारे में आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्रदान करेगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। जैसा कि मैंने सिक्कों का महत्व बताया, तो सिक्कों का महत्व इससे भी लगा सकते हैं क्योंकि अर्थव्यवस्था की जो नींव होती है वो होती है मुद्रा। मुद्रा यानी कि जो करेंसी चलती है, और अमूमन पुराने ज़माने में जो करेंसी चलती थी वो कॉइन्स के रूप में थी, सिक्कों के रूप में थी। आदि मानव के बाद जिस तरह से मनुष्य ने सामाजिक विकास किया और सामाजिक विकास के साथ साथ जिस तरह से प्राचीन भारत में आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि हुई, आर्थिक गतिविधियां तेज हुई, उसी प्रकार से विनिमय के साधन के रूप में हमें एक ऐसी वस्तु की ज़रूरत पड़ी जिससे विनिमय करना यानी कि लेन देन करना काफ़ी आसान हो। पहले विनिमय के लिए वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी जिसको हम लोग वाटर सिस्टम कहते थे। तो वाटर सिस्टम यानी कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या थी कि कोई भी सामान हम खरीदते थे तो उसके बदले में हम उसे दूसरा सामान देते थे जो हमारे पास होता था। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे हमने सब्जी खरीदी और सब्जी वाले को गेहूं दे दिए, या हमने मक्का दे दिए, या हमने कहीं से मक्का खरीदा उसको गेहूं दे दिया, उसको सब्जी दे दी। तो इसको कहते थे वस्तु विनिमय प्रणाली। और प्राचीन काल में वस्तु विनिमय प्रणाली चलती रही। लेकिन जिस तरह से आर्थिक गतिविधियां तेज हुई और जो व्यापार था वो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में होने लगा, एक क्षेत्र से दूसरी दूर दराज के क्षेत्रों तक होने लगा, यानी कि व्यापार यानी कि आर्थिक गतिविधियां जब असीमित रही तो विनिमय के एक साधन के रूप में हमें एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी जिससे बिजनेस करना यानी कि व्यापार करना आसान हो, और इसी कारण सिक्के का उदय हुआ। तो भारत में सिक्के की उत्पत्ति कब हुई उसके बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा कर लेते हैं।
देखिए, भारत में सिक्के की उत्पत्ति कब हुई, यानी कि हम लोग प्रारंभिक सिक्के की बात कर रहे हैं और ये बात हो रही है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि भारत के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग बात कर रहे हैं। तो प्रारंभिक सिक्के जो भारत में स्टार्ट हुए उनको कहा जाता है आहत। आहत भारत में प्रारंभिक सिक्के थे। भारत में प्रारंभिक सिक्के जो बनाए गए यानी कि जो ढाले गए वो बेसिकली चांदी और तांबे के बने होते थे। चांदी और तांबे की जो धातु है इनका इस्तेमाल किया जाता था आहत सिक्कों को बनाने में। आहत सिक्कों को पंचमार्क भी कहा जाता था, इनको पंचमार्क भी कहा जाता था। तो भारत में जो प्रारंभिक सिक्के थे उनको आहत कहा गया, जिनको पंचमार्क भी कहा जाता था। और ये किसके बने होते थे? ये चांदी और तांबे के धातु के बने होते थे। इनको पंचमार्क क्यों इसलिए कहा जाता था क्योंकि इनको ठप्पा मार के इन पे आकृति छापी जाती थी। तो भारत में जो प्रारंभिक सिक्के बने आहत, जिन पे कुछ लिखा हुआ नहीं रहता था और इन पे आकृति को ठप्पा मार के छापा जाता था और ये आकृति प्रकृति से संबंधित होती थी। जैसे सूर्य की आकृति बनी हुई है, अर्धचंद्राकार की बनी है, किसी मछली की बनी है और जीव जंतु हैं उनकी आकृति बनी हो, और इस प्रकार से भारत में आहत सिक्के प्रचलन में आए। एक सवाल पूछा गया था कि आहत जो सिक्के भारत में सबसे पहले चले या सबसे पहले भारत में जो सिक्के चले वो कब चले? तो भारत में सर्वप्रथम जो प्रारंभिक सिक्के चले वो चले छठी शताब्दी यानी कि छह सौ ईसा पूर्व के समय, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में ये सिक्के चले। और ये जो टाइम पीरियड था ये टाइम पीरियड था बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित टाइम पीरियड था। यानी कि सवाल जो पूछा गया था कि भारत में प्रारंभिक सिक्के जो प्रचलन में आए वो कब आए, तो वो सिक्के जो आए थे प्रचलन में जब भारत में बौद्ध और जैन धर्म का उदय हुआ, यानी बौद्ध और जैन धर्म भारत में जब चल रहा था तब भारत में आहत जो प्रारंभिक सिक्के थे वो चलन में आए। ये वो टाइम पीरियड था जब भारत में सोलह महाजनपद का काल था। तो हो सकता ऑप्शन में सोलह महाजनपद दिया हो, ऑप्शन में छठी शताब्दी ईसा पूर्व दिया हो छह सौ बीसी, या ऑप्शन में दिया हो बौद्ध और जैन धर्म का टाइम पीरियड। तो देखा जाए तो ये भारत में पहले सिक्के थे आहत, जिनको पंचमार्क भी कहा जाता है, जिनको ऊपर प्रकृति से संबंधित वस्तुओं की आकृति बनी होती थी। तो ये थे भारत में पहले सिक्के जिनको आहत या पंचमार्क हम लोग कहते हैं।
मौर्यकालीन सिक्के। सोलह महाजनपद के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण महाजनपद था वो मगध महाजनपद था और मगध महाजनपद में देखा जाए तो वो एक साम्राज्य का रूप ले लेता है और इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य वहाँ पे मौर्य डायनेस्टी को यानी कि मौर्य वंश की नींव रखता है और इस तरह से मौर्य साम्राज्य स्थापित होता है। बहुत बड़ा साम्राज्य था, इसके बारे में हम लोग फिर कभी चर्चा करेंगे। अभी हम लोग चर्चा करते हैं मौर्यकालीन सिक्कों के बारे में। तो देखिए, मौर्यकालीन सिक्के यानी कि मौर्यों के जो राजकीय सिक्के थे, मौर्यों के जो राजकीय सिक्के थे उनको पण कहा जाता था, धरण भी कहते थे और इनको कर्षापण भी कहते थे। क्या क्या इनका नाम है? इनको पण भी कहा जाता था, धरण भी कहते थे और कर्षापण कहते थे। मौर्य के जो राजकीय सिक्के थे जिनको पण, धरण और कर्षापण कहते थे, ये सिक्के चांदी धातु के बने होते थे। ये किसके बने होते थे? चांदी के बने होते थे। ये भी एक महत्वपूर्ण सवाल है जो पूछा जाता है। एक और महत्वपूर्ण बात है लक्षणाध्यक्ष। एक पद था लक्षणाध्यक्ष का। लक्षणाध्यक्ष क्या करता था? लक्षणाध्यक्ष राजकीय सिक्के जारी करता था। क्या करता था ये? राजकीय सिक्कों को जारी करने का काम कौन करता था? लक्षणाध्यक्ष करता था। लक्षणाध्यक्ष को जो था वो टकसाल का प्रधान भी था। टकसाल यानी कि टकसाल में ही सिक्के बनते हैं, उसको वो टकसाल कहते हैं, जहां पे सिक्कों को ढाला जाता है, बनाया जाता है। तो ये लक्षणाध्यक्ष जो था ये टकसाल का भी प्रधान होता था, टकसाल का प्रधान। तो टकसाल क्या है? जहां पर सिक्कों को ढाला जाता था, जहां पर सिक्के बनाए जाते थे। तो मौर्य काल में एक जो पोस्ट थी, एक जो पद था जिसका नाम था लक्षणाध्यक्ष। ये लक्षणाध्यक्ष क्या करता था? ये राजकीय सिक्कों को जारी करता था और इसके बाद यह टकसाल का भी प्रधान होता था। अब देखिए यहां पर एक और महत्वपूर्ण बात है, एक और पोस्ट की हम लोग चर्चा करेंगे। वो पोस्ट का नाम है रूपदर्शक। एक पद है रूपदर्शक। मौर्य काल में एक पद था जिसका नाम था रूपदर्शक। रूपदर्शक क्या करता था? रूपदर्शक का काम था मुद्रा का परीक्षण करना। इसका क्या काम था? मुद्रा का परीक्षण करना। अब सवाल आपके जहन में आया होगा कि ये मुद्रा का परीक्षण क्यों जरूरी है। तो मुद्रा का परीक्षण इसलिए जरूरी था मौर्य काल में क्योंकि कुछ लोग मौर्य काल के समय घर में भी सिक्के ढालते थे और घर में सिक्कों के ढालने के बाद जब ये मार्केट में आते थे तो मार्केट में उन सिक्कों का परीक्षण करने का जो कारण था वो कौन करता था? रूपदर्शक करता था। और ये रूपदर्शक फ्री में परीक्षण नहीं करता था, ये पैसे लेता था, यानी कि राज्य तो जो था ये टैक्स लेता था इस मुद्रा का परीक्षण करने के लिए, और जो टैक्स लेता था उसको कहा जाता था रूपिका, रूपिका और या जिसको परीक्षण कहा जाता था। तो ये रूपदर्शक का कार्य था मुद्रा का परीक्षण करना, और मुद्रा के परीक्षण करने के बाद ये एक टैक्स लेता था जो ये स्टेट को देता था, जिसका नाम था रूपिका या परीक्षण। तो ये और महत्वपूर्ण जानकारियां हैं। मौर्य काल के समय कुछ तांबे के सिक्के चलते थे जिनको मासक कहा जाता था, और एक और सिक्का है काकड़ी, ये भी तांबे के सिक्के होते थे जो मौर्य काल के समय चलते थे। आइए आगे बढ़ते हैं। हिंद यूनानी सिक्के, Indo Greek Indo Greek coins की बात करते हैं। तो हिंद यूनानी कौन थे मैं आपको बता दूं, कंफ्यूज नहीं होना ये हिंद यूनानी कहां से आ गया। मौर्यों के बाद मौर्योत्तर काल आया और मौर्योत्तर काल के समय ही हम देखते हैं कि भारत में कुछ विदेशी आक्रमण होते हैं, और विदेशी आक्रमण की श्रृंखला में जो विदेशी आक्रमण की श्रृंखला है जिसको हम लोग पढ़ते हैं जी एस पी के के नाम से, ग्रीक, शक, पहलव और कुषाण। तो ग्रीक थे ये कौन थे? जब अलेक्जेंडर सिकंदर भारत पे अटैक करने आया था और ये भारत पे अटैक नहीं किया इसने क्योंकि मौर्य साम्राज्य की बहुत बड़ी सेना महापद्मनंद की सेना को देख के ये भयभीत हो गया, ऐसा कहा जाता है। और भयभीत होने के कारण क्या हुआ कि अलेक्जेंडर वापस लौट गया और अपने कुछ सामंतों को नियुक्त करके गया भारत के आसपास के क्षेत्रों में। तो ये वही लोग थे, उन्हीं के लोग थे जो हिंद यूनानी शासक कहलाए। और ये बेसिकली ट्रांस अक्सियान क्षेत्र यानी कि हम कह सकते हैं अफगानिस्तान से कुछ लगे हुए क्षेत्र यहाँ पर ये शासन करते थे। हिंद यूनानी सिक्कों की सबसे बड़ी खासियत ये है कि हिंद यूनानी सिक्के थे भारत में सर्वप्रथम भारत में सर्वप्रथम जो लेख युक्त सिक्के जारी किए गए वो हिंद यूनानी शासकों के द्वारा जारी किए गए। कौन से सिक्के? लेख युक्त, यानी कि सिक्कों पर लिखा हुआ अगर है तो ये पहले सिक्के जो मिले थे भारत में जिन पे ऊपर कुछ लिखा था या राजा की प्रतिमा थी, वो थे यूनानी शासक, यानी कि हिंद यूनानी शासक, जिन्होंने भारत में सबसे पहले लेख युक्त सिक्कों को जारी किया। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया कि सबसे पहले लेखयुक्त सिक्के जारी किए। सबसे पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट यह है कि इनका एक शासक था जिसका नाम था मिलिंद, जिसको मिनांडर भी कहते हैं। मिनांडर ने क्या किया, मिनांडर ने जो सिक्के जारी किए, मिनांडर के जो कांस्य युगीन सॉरी कांस्य युक्त सिक्के थे, कांस्य के बने सिक्के थे, ये भी ज्यादा महत्वपूर्ण थे, जिन पर धर्म चक्र बना हुआ था। जिन पे क्या बना हुआ था? धर्म चक्र बना हुआ था। जो यूनानी शासक था, हिंद यूनानी शासक था जिसका नाम था मिलिंद, और मिलिंद के जो सिक्के थे जो कांसे के बने हुए थे, मिश्रित कांसे के बने हुए थे, वो वो सिक्के जो थे बेसिकली उन पे धर्म चक्र बना हुआ था। तो ये भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है हिंद यूनानी सिक्के। हिंद यूनानी सिक्कों को द्रम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? द्रम कहा जाता था। यह भी सवाल आ सकता है कि हिंद यूनानी जो सिक्के थे, इंडो ग्रीक जो कॉइन्स थे, इनको क्या कहा जाता था? इनको द्रम कहा जाता था। यह भी एक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। कुषाणकालीन सिक्के सबसे महत्वपूर्ण है, कुषाणकालीन सिक्के। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मौर्योत्तर काल के बाद मौर्योत्तर काल के बाद जब भारत में विदेशी आक्रमण हुआ और इसमें हमने जीएसपीके की बात की थी, यानी कि ग्रीक, इंडो ग्रीक, शक, पहलव और कुषाण। तो कुषाणों के समय के सिक्कों की थोड़ी सी हम लोग क्या कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। तो क्या है देखते हैं। कुषाण शासक थे वो भारत में पहले ऐसे शासक थे जिन्होंने सोने के सिक्के जारी किए। जिन्होंने किसके सिक्के जारी किए? सोने के सिक्के जारी किए। सोने के सिक्के जारी करने का जो श्रेय जाता है भारत में, वो जाता है कुषाण शासकों को जाता है। किसको जाता है? कुषाण शासकों को जाता है। एक और महत्वपूर्ण बात है, कुषाण शासक में ही एक महत्वपूर्ण कुषाण शासक था जिसका नाम था कनिष्क। क्या नाम था जिसका? कनिष्क नाम था। और कनिष्क ने भारत में शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए। शुद्ध सोने के सिक्के, शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए, प्योर गोल्ड। सवाल जो पूछा गया था, यह पूछा गया था भारत में शुद्ध सोने के सबसे ज्यादा सिक्के किसने जारी किए? तो भारत में सबसे ज्यादा शुद्ध सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय भी कनिष्क को जाता है, और भारत में शुद्ध सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय भी कनिष्क को जाता है। अब ये कनिष्क ने शुद्ध सोने के सिक्के जारी क्यों किए? अगर शुद्ध सोने के सिक्के कनिष्क ने जारी किए, इसका मतलब यह है कि उस समय की अर्थव्यवस्था बहुत विशाल रही होगी और बहुत पावरफुल रही होगी, यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था जो थी वो ज्यादा ताकतवर रही होगी। इसी कारण हमारी जो मुद्रा थी, कनिष्क समय की जो मुद्रा थी, उसने जो सिक्के जारी किए वो शुद्ध सोने के जारी किए। इसका महत्वपूर्ण कारण एक ये भी था कि भारत में ये भारत है, कश्मीर को ऊपर से एक रेशम का मार्ग जाता है, ये चीन को यूरोप से जोड़ता था, ये चीन को यूरोप से जोड़ता था। ये कहा जाता है कि इस रेशम के मार्ग पर कनिष्क ने कब्जा कर लिया था, जिस कारण कनिष्क को बहुत ज्यादा कर मिलने लगा और भारतीय व्यवसायी को, भारतीय के भारतीय भारत के जो व्यवसायी थे, बिजनेसमैन थे, उनको भी बहुत अच्छा बिजनेस करने का माध्यम मिला इस रेशम के मार्ग के द्वारा। तो इसके कारण हो सकता है कि कनिष्क के पास अपार मुद्रा भी आई हो और जिस कारण उसने सोने के सिक्के जारी किए। कनिष्क बहुत इंपॉर्टेंट भी है। कनिष्क के समय एक बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था कश्मीर के कुंडलवन में, संभवतः वो चौथी बौद्ध संगीति थी। और कनिष्क के समय ही अठहत्तर ईस्वी में शक संवत की क्या होती है, शुरुआत होती है। ये भी कनिष्क से संबंधित है, बहुत महत्वपूर्ण है कनिष्क। तो कनिष्क बहुत महत्वपूर्ण शासक है कुषाण वंश का, तो इसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर कर लिए हैं फिलहाल। अब देखिए, भारत पे जो विदेशी आक्रमण हुआ था जीएसपीके के रूप में, ग्रीक, इंडो ग्रीक, शक, पहला वो कुषाण से पहले भारत में एक और वंश था जिसका नाम था सातवाहन वंश। बहुत इंपॉर्टेंट वंश है सातवाहन वंश। तो सातवाहन वंश की मैंने क्यों चर्चा की यहां पर, एक और वंश है जिसका नाम था सातवाहन वंश। सातवाहन वंश की हम लोग चर्चा करेंगे। ये सातवाहन वंश कुषाण से संबंधित नहीं है, क्योंकि स्लाइड के कारण हमने यहाँ पे लिखा है। सातवाहन वंश जो था इसने भारत में सीसे और पोटिश धातु के सिक्के जारी किए थे। एक सवाल जो पूछा गया कि भारत में सीसे धातु के सिक्के किसने जारी किए, तो भारत में सीसे के जो सिक्के जारी किए, सीसा एक धातु होता है, उसके सिक्के जो जारी करने का श्रेय जाता है वो जाता है सातवाहन वंश के शासकों को जाता है। और इसमें एक जो शासक है जिसका नाम है यज्ञश्री शतकर्णी। यज्ञश्री शतकर्णी ने जो सिक्के जारी किए उस पे जलयान का चित्र बना था। किसका चित्र बना था? जलयान का चित्र बना था। ये भी एक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है जो पूछा गया था कि किसने अपने सिक्कों पर जलयान का चित्र जारी किया, तो यज्ञश्री शतकर्णी था जिसने अपने सिक्कों पर जलयान का चित्र जारी किया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। गुप्तकालीन सिक्के, मौर्य साम्राज्य के बाद मौर्योत्तर जो काल आया, मौर्योत्तर काल के बाद भारत में विदेशी आक्रमण हुए, उसके बाद हम लोग आते हैं गुप्तकालीन सिक्कों के बारे में जानकारी थोड़ा सा बताते हैं आपको। भारत पर भारत में सबसे ज्यादा सोने के सिक्के जारी करने का जो श्रेय जाता है वो गुप्त शासकों को जाता है। भारत में सबसे ज्यादा सोने के सिक्के, मैं शुद्ध सोने की बात नहीं कर रहा हूं, भारत में सबसे ज्यादा सोने और चांदी के सिक्के जो जारी किए सबसे ज्यादा वो किन्होंने जारी किए? वो गुप्त शासकों ने जारी किए। बहुत इंपॉर्टेंट भी है। गुप्त शासकों ने तांबे के सिक्के ना के बराबर जारी किए। तो जो गुप्त शासक थे उन्होंने तांबे के सिक्के लगभग ना के बराबर ही जारी किए। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण है। गुप्त शासक में एक शासक है जिसका नाम है कुमार गुप्त। कुमार गुप्त ने मयूर शैली में सिक्के जारी किए। एक और बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जाता है कौन सा शासक है जिसने मयूर शैली में सिक्के जारी किए? तो मयूर शैली में जो सिक्के जारी करने का जो श्रेय जाता है वो जाता है कुमार गुप्त को, जो कि क्या है, एक गुप्त शासक है। तो ये थे गुप्तकालीन सिक्के के बारे में हमने यहाँ पे क्या की, थोड़ी सी चर्चा की। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं गुप्त काल के बाद हम लोग आते हैं दिल्ली सल्तनत की बात करते हैं, यानी कि मध्यकाल में आते हैं। बंद करना इसको थोड़ा सा, नहीं गड़बड़ नहीं है, गड़बड़ ये हो गया। तो गुप्तकालीन सिक्कों के बाद अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा गुप्तोत्तर काल की बात करते हैं। तो गुप्तोत्तर काल में भारत में सिक्कों का प्रचलन देखने को थोड़ा सा कम मिलता है, ज़्यादा हो सकता है खोज ना की गई हो, वस्तु विनिमय प्रणाली की हो सकता है फिर से शुरुआत हो गई, और कुछ कहीं कहीं हमें ये भी साक्ष्य मिलते हैं कि कौड़ियों के माध्यम से व्यापार होने लगा था और जिसको कर्प दर्क भी कहा जाता है, एक ऐसा भी साक्ष्य हमें मिले हैं। अब हम लोग बात करते हैं मध्यकालीन की। तो मध्यकालीन में हम लोग बात करेंगे दिल्ली सल्तनत की। दिल्ली सल्तनत की बात करेंगे। आपको पता ही होगा दिल्ली सल्तनत के अंदर कई सारे वंश आते हैं, जिसमें है आपका गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश है, सैयद वंश है और लोधी वंश है। तो दिल्ली सल्तनत में ये प्रमुख वंश है, गुलाम वंश है, खिलजी है, तुगलक है, सैयद है और लोधी वंश है। यहां पर हम बात करेंगे तुगलक वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक जिसका नाम था एम बी टी, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको शॉर्ट में लोग एम बी टी कहते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक की बात करें तो मोहम्मद बिन तुगलक जो कि तुगलक शासक था दिल्ली सल्तनत का, सबसे ज़्यादा ज्ञानी शासकों में से एक था, सबसे ज़्यादा एजुकेटेड, पढ़ा लिखा और इसको विभिन्न विषयों के बारे में कई सारी जानकारियां थी।
मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में ये कहा जाता है कि ये अपने डिसीजन के कारण, अब इसने जो निर्णय लिए उसके कारण ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ और जिस जो भी डिसीजन इसने लिया वो डिसीजन हमेशा फ्लॉप ही रहा। तो इसने एक सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत की। सांकेतिक मुद्रा का मतलब ये होता है कि एक्चुअल जो मुद्रा होता है उसके बदले इसने दूसरी मुद्रा स्टार्ट की और जो मूल्य था उसी मुद्रा के बराबर ही रखा और इसने तांबे और कांसे की एक तरह से कह सकते हैं सांकेतिक मुद्रा शुरू की, जिसको अदली कहा जाता था, जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इब्न बतूता दिनार, ये एक सोने का सिक्का था। इब्न बतूता दिनार ये एक सोने का सिक्का था जिसको मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने एक दिनार चलाई जिसका नाम था इब्न बतूता और ये बेसिकली सोने का सिक्का था। मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत सारे डिसीजन लिए, खैर उनके बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे। फिरोज तुगलक जो कि तुगलक वंश से संबंधित था, जिसने तांबे और चांदी के सिक्के चलाए जिसको अद्दा और बिक कहा जाता है। तो हम लोग बात कर रहे हैं फिरोज तुगलक की। तो फिरोज तुगलक ने फिरोज तुगलक ने दो सिक्के चलाए जिसका कहते हैं हम लोग अद्दा और बिक कहते हैं। तो अद्दा और बिक इन्होंने दो सिक्के चलाए। ये दोनों सिक्के क्रमशः तांबे और चांदी के बने होते थे। दिल्ली सल्तनत में जो तांबे के सिक्के चलते थे उनको दिरहम कहा जाता था। तो दिल्ली सल्तनत में अमूमन जो सिक्के चलते थे जिनको क्या कहा जाता था, दिरहम कहा जाता था। चलिए थोड़ा सा आगे और चर्चा करते हैं। अब बात करते हैं विजयनगर की। विजयनगर विजयनगर राज्य की जो नींव डाली गई तीन सौ छत्तीस ईस्वी में डाली गई थी हरिहर और बुक्का ने। किसके समय? जब दिल्ली में यानी दिल्ली सल्तनत पर मोहम्मद बिन तुगलक का शासक शासन था, तब दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य की नींव डलती है तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। हरिहर और बुक्का के दो भाइयों थे, इन्होंने इसकी नींव डाली। भारतीय इतिहास में अगर मुद्रा प्रबंधन की बात की जाए, मुद्रा प्रणाली की बात की जाए, तो सबसे ज़्यादा जो मुद्रा प्रणाली जो काफ़ी ज़्यादा विकसित हुई विजयनगर साम्राज्य की हुई। हालांकि शेरशाह सूरी की भी मुद्रा प्रणाली की हम लोग बात करें जो बहुत ज़्यादा विकसित हुई थी। तो विजयनगर साम्राज्य की जो मुद्रा प्रणाली थी काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हुई और इसने एक सोने का सिक्का चलाया जिसको कहा जाता था बाराह, जिसको कहा जाता था बाराह। ये एक क्या था? सोने का सिक्का था, बड़ा सोने का सिक्का था। और उस समय के व्यापारी इस सोने के सिक्के के माध्यम से विनिमय करना पसंद करते थे। कई नगरों में ये सिक्का मान्य था। तो इस कारण हम मान सकते हैं कि विजयनगर साम्राज्य में जो अर्थव्यवस्था में जो सिक्का प्रचलित था बारह, उसकी डिमांड बहुत ज्यादा थी। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं, विजयनगर साम्राज्य के शासकों ने छोटे सोने के सिक्के चलाए जिसको प्रताप और फणम कहा जाता था। प्रताप और फणम। विजयनगर साम्राज्य के शासकों ने छोटे चांदी के सिक्के चलाए जिनको तार कहा जाता था। क्या कहा जाता था? तार। ये छोटे चांदी के सिक्के थे जिनको विजयनगर साम्राज्य के शासकों ने चलाया। आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब चर्चा करते हैं हम लोग शेरशाह सूरी की। शेरशाह सूरी पंद्रह सौ चालीस ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी तक मात्र पांच साल शासन करता है और इसका शासनकाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने जनता के विकास के लिए जितने कार्य किए, देखा जाए तो मध्यकालीन भारत में शायद ही कोई शासक होगा जितने जिसने इतने कम समय में जनता के लिए कार्य किया हो। आपको यकीन नहीं होगा, जिस जीटी रोड को आप आजकल जो जीटी रोड के नाम से प्रसिद्ध है, इसको बनाने का श्रेय भी शेरशाह सूरी को जाता है। और ये जो रोड थी, मैं आपको बता दूं, बंगाल से स्टार्ट होती थी सोनार गांव से, और ये पाकिस्तान में जो पंजाब प्रांत है वहां पर अटक नामक एक जगह है जो कि बॉर्डर पे स्थित है, ये अटक तक जाती थी। तो बंगाल के सोनार गांव से लेकर अटक तक जो जीटी रोड है, इसको बनाने का श्रेय भी जाता है शेरशाह सूरी को। शेरशाह सूरी ने अपने शासनकाल में पांच साल में सत्रह सौ सरायों का निर्माण कराया। सराय वो स्थान होते जहां पर यात्री क्या करते, विश्राम करते हैं। तो ये था शेरशाह सूरी के बारे में। खैर, शेरशाह सूरी ने सिक्कों में संबंधित क्या किया था? शेरशाह सूरी ने रुपया चलाया। पुरानी जितनी मुद्रा थी सबको खत्म करके इसने रुपया चलाया जो चांदी का होता था और इसका वजन होता था एक सौ अस्सी ग्राम। ये रुपया ब्रिटिश भारत में ब्रिटिश भारत में अर्थव्यवस्था की नींव थी और किसी भी मुगल शासक ने इस रुपया को हटाना उचित नहीं समझा और ब्रिटिश काल तक ये रुपया चलता रहा और देखा जाए तो भारत की आधिकारिक मुद्रा भी आजकल देखा जाए तो रुपया है। और इस रुपया का यानी कि शेरशाह सूरी के समय जो रुपया चलाया गया उसका वजन होता था एक सौ अस्सी ग्राम। इसके अलावा शेरशाह सूरी ने तांबे का भी सिक्का चलाया जिसको दाम या पैसा भी कहते थे। तो ये था शेरशाह सूरी से संबंधित जो बातें थी कि इसने रुपया चलाया, बहुत इंपॉर्टेंट है, चांदी का रुपया चलाया था, एक सौ अस्सी ग्राम होता था, तांबे का सिक्का भी चलाया जिसको दाम या पैसा कहते थे। तो आज के लिए सिक्कों में इतना ही। Thank you so much.